राधे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल पर। मेरा नाम है vedansh Vallabh, astrologer and numerologist. आज मैं आपको बताने वाला हूं कर्क राशि वालों का 2024 में जनवरी का महीना कैसा जाने वाला है। ठीक है, तो सिर्फ जनवरी की हम बात कर रहे हैं, एक अलग से इसका भी वीडियो बनाएंगे कि 2024 आपका ऑल ओवर कैसा जाएगा। ठीक है, अभी हम जनवरी की बात कर रहे हैं तो जनवरी में कर्क राशि वालों का देखो होता क्या है, यहाँ पर हर राशि से कुछ राशियां होती हैं। ठीक है, आपकी जो कर्क राशि है, आप कर्क राशि से गिनो एक बार, तो जैसे 4 नंबर है तो 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1, ठीक है, तो 10वीं राशि यानी एक मेष राशि आपके करियर के लिए है। ठीक है, सिर्फ हम एक राशि से हम प्रेडिक्शन नहीं देते, हम हर राशि के एक अलग पैटर्न है, एक अलग कॉम्बिनेशन बनते हैं, उस राशि में कौन बैठा है वो बताता है। तो आपकी कर्क राशि से 10वीं राशि में गुरु ग्रह बैठा है, तो गुरु का आपके प्रोफेशन पर प्रभाव पड़ने वाला है। तो गुरु ग्रह है क्या? गुरु ग्रह स्पिरिचुअलिटी का प्लेनेट है। ठीक है, गुरु फाइनेंस का प्लेनेट भी है। आप देखें सेकंड का प्लेनेट है ना, तो सिंपल आप समझे गुरु ग्रह एक फैमिली है। ठीक है, तो फैमिली का इन्फ्लुएंस आपके प्रोफेशन में रहेगा, आपके फाइनेंस का इन्फ्लुएंस आपके प्रोफेशन में रहेगा। गुरु ग्रह का प्रभाव यहाँ पर आपकी कुंडली में बहुत अच्छा है, तो आपका कर्म स्ट्रांग रहेगा, कर्म में आपको बढ़ोतरी मिलेगी, कर्म में आपको प्रमोशन मिलेगा। आप देखें भाग्य का प्लेनेट, भाग्य का प्लेनेट कर्म स्थान में है, यानी धर्म, क्योंकि ये धर्म का प्लेनेट भी है, धर्म कर्म योग बैठा है, धर्म का प्लेनेट कर्म स्थान में चला गया। आप खुद ऐसे समझे, कोई व्यक्ति जो धर्म से चलता है, कोई रूल से चलता है, वो व्यक्ति प्रोफेशन के स्थान में आ गया तो आपका प्रोफेशन कितना बढ़ेगा, कोई रोक नहीं सकता उसको। ठीक है, जो रूल्स से चल रहा है, मतलब आप एक अच्छे रूल से चलेंगे। गुरु ग्रह यहाँ पर आ गया, गुरु न्याय है, गुरु रूल्स है। ठीक है, गुरु फिफ्थ है यानी बुद्धि भी है आपकी, यानी आप समझे एक एक बात को, आपकी बुद्ध यानी आपकी बुद्धि, आपकी रीजनिंग, आपका धर्म, आपकी फैमिली, आपका फाइनेंस, ठीक है, आपका लाभ, ये सब आपके टेंथ हाउस में आ रहा है। ठीक है, अब है तो बहुत समय से, आप खुद समझे कर्क राशि वालों का प्रोफेशन कैसा चल रहा है। प्रोफेशन तो अच्छा है। अब देखो करियर में तीन चीजें होती हैं, आपका प्रोफेशन, दूसरा आपकी प्रोफेशन से होने वाली सैलरी यानी इनकम, और उससे होने वाली सेविंग। हो सकता है इन दोनों में परेशानी हो। कर्म तो आपका अच्छा है, कर्म में तो परेशानी नहीं लग रही। अब कर्म से होने वाली सैलरी का शुक्र ग्रह कहाँ बैठा है, अपने खुद को देख रहा है बुध ग्रह के साथ, यानी आपके पास इनकम तो आ रही है। आप देखो शुक्र ग्रह इसको देख रहा है, इनकम तो आ रही है, लेकिन एक्सपेंस। अब एक बुध कौन है यहाँ पर? बुध है एक्सपेंडिचर, एक्सपेंस का प्लेनेट है, एक्सपेंस का प्लेनेट आपका शुक्र कौन है? इनकम।
यानी इनकम एक्सपेंस योग बन रहा है आपकी कुंडली में, समझ रहे हो? इनकम। अब आपको करना क्या है, बुध ग्रह को अपने पास से दूर करना है। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये है, मान लो मैं कर्क राशि का हूँ, ठीक है, अब मेरे जेब में ये रखा हुआ है, अब ये कौन है, ये बुध ग्रह है, तो इसको मैं अपने पास से हटा दूंगा, ठीक है। मेरे आसपास की जितनी भी बुक्स हैं उनको थोड़ा हटा दूंगा, उनको एक सही जगह से सही जगह रख दूंगा, ठीक है। क्योंकि जब ये स्थिति है ना, तो ये सारी स्थितियां बदलती रहती है। आप खुद पैटर्न को नोट करें, आप जिस घर में रह रहे हो, जैसे रह रहे हो, क्या हर समय एक जैसा रहता है? हर 20-25 दिन महीने में बदलता रहता है, ये सारी चीजें बदलती रहती हैं। तो इस समय पर बुध ग्रह आपके नियर आ चुका है, आपकी इनकम के पास आ चुका है, आपके कहीं ना कहीं से खर्चा करा ही देगा। तो आपको बुध ग्रह को ठीक करना पड़ेगा, बुध को डोनेट करें, ठीक है। जितना हो सकता है हरी सब्जियां, हरी चीजें आप गायों को खिलाएं, किसी जितना पुण्य कर सकते हैं उनको करें, ठीक है। और बुध ग्रह कौन है? छोटे छोटे बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चों को डोनेट करें, कुछ ना कुछ उन्हें खिलाएं, ठीक है। सिंपल होता क्या है, यही तो हम या तो खिला सकते हैं या उन्हें पहना सकते हैं, ये उपाय है। अभी डिफरेंट होता है किस किस को हम क्या क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो इस काम को आप करें, बुध ग्रह आपका ठीक हो जाएगा। बुध ग्रह का प्रभाव आपके इनकम के ऊपर से कम रहेगा, तो आपकी इनकम होने लगी, स्टेबिलिटी आएगी। आपका टेंथ हाउस में गुरु बैठकर अच्छा योग बन रहा है, यानी काम तो कर रहे हैं, सैलरी भी आ रही है, लेकिन बुध ग्रह उस सैलरी से सेविंग नहीं होने दे रहा। अब सेविंग के प्लेनेट को देखें तो सूर्य ग्रह कहां पर है? छठे भाव में, ठीक है। तो सूर्य ग्रह का छठे भाव में होना एक अच्छा योग नहीं है, आपकी हेल्थ के लिए अच्छा हो सकता है, ठीक है, लेकिन सूर्य क्या है? आत्मा, ठीक है। आत्मा छठे भाव में है, रोग के स्थान में बैठा हुआ है, तो आप थोड़े से इम्यूनिटी वीक हो रही है। अब ऐसे तो देखो मैं कहता हूं कि यहाँ पर जब मैलेफिक प्लेनेट बैठा है तो अच्छा है, ठीक है। तो करियर में जो मैं देख पा रहा हूँ, जो फ्लॉ है वो यहाँ पर है, तो इसको ठीक करें, बुध ग्रह के आपको उपाय करें, ठीक है। बुध ग्रह के उपाय, अब देखो बहुत सारे उपाय होते हैं, डोनेट करना या उसको पहनना या मंत्र जाप या स्टोन, ठीक है। स्टोन अगर आप पन्ना पहनते हो तो नहीं पहनना है, ठीक है। अगर आप कुछ वियर करते हैं, ग्रीन कलर की चीजों को आपने पहन रखा है तो नहीं पहनना है, ठीक है। बुध ग्रह आपके आसपास के जितने भी स्टेशनरी आइटम्स हैं या छोटे बच्चे के खिलौने हैं, वो बुध है। बुध कम्युनिकेशन है, जो मोबाइल है, मोबाइल तो वैसे राहु है, मोबाइल से हम चैटिंग करते हैं। आपने मान लो आपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर काफ़ी सारे जैसे जीमेल, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम लगा रखा है, तो जनवरी के मौसम के लिए हटा दीजिए, जनवरी के बाद फिर ले आना अपने होम पेज पर, ठीक है। तो बस मैं यही कह रहा हूँ, आपको इस तरीके से कंट्रोल करना है। रिलेशनशिप की अगर हम बात करें तो रिलेशनशिप के स्थान में आ, मकर राशि है, शनि अपनी खुद की राशि में अष्टम भाव में बैठा है, तो रिलेशनशिप भी बहुत एक एवरेज सा चल रहा है आपका, नॉर्मल सा चल रहा है। और मंगल ग्रह जब यहाँ आ जाएगा थोड़ी सी परेशानी और बढ़ेगी। लगभग फरवरी के आसपास, जब फरवरी का राशिफल बताएंगे तब हम आराम से चर्चा करेंगे इस पर। अभी आप इसको देख लें, यहाँ पर जो इसको हम देख रहे हैं, यहाँ पर प्रभाव देखो, अगर आप फीमेल हैं तो फीमेल के लिए एक अच्छा कुंडली नहीं बन रही, आपको अपने गुस्से पे कंट्रोल रखना है बस। मंगल ग्रह यहाँ पर आपके लगन को देख रहा है, जनवरी में गुस्से पे कंट्रोल रखना है रिलेशनशिप को अगर हम मेंटेन करना चाहते हैं तो। अगर आप मेल हैं, मेल देख रहे हैं इस कुंडली को, तो मेल के लिए ट्वेल्थ हाउस का प्रभाव आ रहा है शुक्र के ऊपर, तो ये भी अच्छा नहीं है। देखो सिंपल रिलेशनशिप का ध्यान रखने की जरूरत है, रिलेशनशिप में आपको बहुत ज़्यादा अब रिलेशन, अब ये जो मैंने बुध का उपाय बताया आपको इनकम के लिए, ये आपके रिलेशनशिप के लिए भी है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। बाकी अगर आप फीमेल हैं, ठीक है, तो मंगल ग्रह को आ, मंगल ग्रह आपकी कुंडली में सिक्स्थ हाउस में है और सूर्य ग्रह के साथ है, तो आपको यहाँ पर करना क्या है, गुरु ग्रह का उपाय करना है, ठीक है। तो गुरु ग्रह कौन होते हैं, जितने भी पंडित होते हैं, पुजारी होते हैं, उनकी सेवा करें, उनको दान दक्षिणा देके आए जनवरी के महीने में, तो आपका रिलेशनशिप अच्छा रहेगा, स्मूथ रहेगा। चलिए, आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं 2024 के लिए। राधे राधे।